Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज हम discuss करने वाले हैं हिंदी के most important क्वेश्चन जो कि आपके संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, विशेष क्रिया एवं अव्यय से संबंधित होंगे। सो फ्रेंड्स, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए जिससे कि आने, आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आप अपनी परीक्षा की तैयारी बेहतर ढंग से कर सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, वस्तु, स्थान, भाव या विचार के द्योतक शब्द को क्या कहते हैं? आपके ऑप्शन है संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, विशेष। तो इसमें आपका कौन सा ऑप्शन सही है ये आपको बताना है। तो इसमें आपका उत्तर सही होता है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि किसी वस्तु, स्थान, भाव या विचार के द्योतक शब्द को संज्ञा कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्युत्पत्ति के आधार पर संज्ञा के कितने भेद होते हैं? तो व्युत्पत्ति के आधार पर संज्ञा के भेद होते हैं ऑप्शन नंबर ए, यानी कि तीन। ऑप्शन नंबर ए आपका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्त्रीत्व शब्द में कौन सी संज्ञा है? आपके ऑप्शन है जातिवाचक संज्ञा, व्यक्तिवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा, द्रव्यवाचक संज्ञा। तो आपका इसमें उत्तर सही होता है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि भाववाचक संज्ञा। स्त्रीत्व शब्द में भाववाचक संज्ञा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय शब्द का बहुवचन है। आपके ऑप्शन है भारतीयों, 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 इनमें से कोई नहीं। तो आपके पास चार ऑप्शन है, इनमें से आपको बताना है भारतीय शब्द का बहुवचन क्या है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि भारतीयों। ऑप्शन नंबर ए आपका सही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य शब्द का स्त्रीलिंग क्या होगा? आपके ऑप्शन है सूर्याणी, सूर्या, सूर्याई, सूर्यो। तो आपका इसमें उत्तर सही होता है option number B, Surya. Next question है, बुढ़ापा भी एक प्रकार का अभिशाप है, इस वाक्य में रंगीन छपे शब्दों की संज्ञा बताइए। यानी कि आपको जो ये हाईलाइटेड वर्ड है बुढ़ापा, इसमें आपको बताना है कौन सी संज्ञा है। तो आपके ऑप्शन है जातिवाचक संज्ञा, व्यक्तिवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा या इनमें से कोई नहीं। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सी, भाववाचक संज्ञा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द संज्ञा है? आपके चार ऑप्शन दिए हुए हैं, क्रुद्ध, क्रोध, क्रोधी, क्रोधित। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर बी, क्रोध। ये आपका संज्ञा शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंसू का बहुवचन क्या होगा? आपके ऑप्शन है आंसू, आंसुएं, आंसुओं, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें आपका उत्तर सही होता है ऑप्शन नंबर सी, आंसुओं। आंसू का बहुवचन ऑप्शन नंबर सी आंसू होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों में से एक शब्द पुल्लिंग है, उसे बताइए। आपके ऑप्शन है बुढ़ापा, जड़ता, घटना, दया। तो इसमें से आपको पुल्लिंग शब्द बताना है। तो इसमें आपका पुल्लिंग शब्द होता है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि बुढ़ापा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित वाक्य को पढ़िए तथा उसमें कारक के सही भेद को पहचानिए। हे प्रभु मेरी इच्छा पूर्ण करो। तो इसमें कौन सा कारक है ये आपको बताना है। तो आप वाक्य के शुरू में देख रहे हैं हे प्रभु लिखा हुआ है, यानी कि यहाँ पे संबोधन कारक है, किसी को संबोधित करके कहा जा रहा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाववाचक संज्ञा बनाइए। लड़कापन, लड़काई, लड़कपन, लड़काईपन। <clears throat> इसमें से आपको बता भाववाचक संज्ञा बनाना है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सी, लड़कपन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सच सचरित्रता किस मूल शब्द से बना है? आपके पास चार ऑप्शन हैं, इसमें से आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर बी, चरित्र। कौन सा शब्द बहुवचन है? माता, प्राण, लड़का, किताब। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि प्राण जो है वो बहुवचन शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा शब्द पुल्लिंग है? कपट, सुंदरता, मूर्खता, निद्रा। इसमें से आपको बताना है कि पुल्लिंग शब्द कौन सा है। तो आपके पास चार ऑप्शन है, इसमें से आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर ए, कपट जो है वो पुल्लिंग शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गीदड़ का स्त्रीलिंग क्या होगा? आपके पास चार ऑप्शन है, इनमें से आपको बताना है गीदड़ का स्त्रीलिंग क्या होगा। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सी, गीदड़ी। ऑप्शन नंबर सी आपका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वाक्य में अपादान कारक है? राम ने रावण को तीर से मारा, मोहन से अब सहा नहीं जाता, हिमालय से गंगा निकलती है, चाकू से फल काटो। तो अपादान कारक उसमें होता है जिसमें से किसी एक वस्तु दूसरी वस्तु से अलग होती है, वहाँ पे अपादान कारक होता है। तो इसमें आपका उत्तर सही होता है उत्तर number option number C, Himalaya से गंगा निकलती है, यानी कि गंगा हिमालय से अलग हो रही है, अलग होने के अर्थ में अपादान कारक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी में शब्दों का लिंग निर्धारण किसके आधार पर होता है? आपके ऑप्शन है संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, प्रत्यय। तो आपका ऑप्शन इसमें सही होता है ऑप्शन नंबर ए, संज्ञा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में भाववाचक संज्ञा कौन सी है? शत्रुता, वीर, मनुष्य, गुरु। तो इसमें आपको भाववाचक संज्ञा छांट के बताना है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर ए, शत्रुता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों में से स्त्रीलिंग शब्दों का चयन कीजिए। अपराध, अध्याय, स्वदेश, स्थापना। इसमें से आपको बताना है स्त्रीलिंग शब्द कौन सा है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर डी, स्थापना। स्थापना है स्त्रीलिंग शब्द है। अर्थ के विचार से संज्ञा कितने प्रकार के होते हैं? तो आपके पास ऑप्शन है चार, पाँच, छः या सात। तो अर्थ के विचार से संज्ञा होती है पाँच प्रकार की। ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द व्यक्तिवाचक संज्ञा है? गाय, पहाड़, यमुना, आम। इसमें से आपको व्यक्तिवाचक संज्ञा बतानी है कौन सी है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सी, यमुना। कौन सा शब्द जातिवाचक संज्ञा नहीं है? जवान, बालक, सुंदर, मनुष्य। आपको बताना है इनमें से जातिवाचक संज्ञा कौन सी नहीं है। तो इसमें आपका उत्तर सही होता है ऑप्शन नंबर सी, सुंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा शब्द भाववाचक संज्ञा नहीं है? मिठाई, चतुराई, लड़ाई, उतराई। तो इसमें से आपको बताना है भाववाचक संज्ञा नहीं है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर ए, मिठाई। जातिवाचक संज्ञा बताइए, लड़का, सेना, श्याम, दुख। इसमें से आपको जातिवाचक संज्ञा बतानी है। तो इसमें लड़का जातिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आता है। कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? सहारा, सूचीपत्र, सियार, परिषद। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर डी, परिषद जो है वो स्त्रीलिंग शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेत्री शब्द का पुल्लिंग रूप है? नेता, नेत्र, नेतिन, नेताइन। तो आपका ऑप्शन सही होता है इसमें ऑप्शन नंबर ए, नेता। कारक के कितने भेद होते हैं? तो कारक के आठ भेद होते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। के लिए किस कारक का चिन्ह है? तो आपके पास चार ऑप्शन है, इसमें से आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर बी, संप्रदान के लिए, यानी कि संप्रदान के लिए के लिए कारक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। वृक्ष से पत्ते गिरते हैं, इस वाक्य में किस कारक का चिन्ह है? तो इसमें आपका उत्तर सही होता है उत्तर नंबर ऑप्शन नंबर सी यानी कि अपादान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वृक्ष पर पक्षी बैठे हैं, इस वाक्य में पर कौन सा कारक है? आपके पास चार ऑप्शन है, आपके पास चार ऑप्शन है, इसमें से आपको सही ऑप्शन चूज करना है। तो इसमें आपका उत्तर सही होता है ऑप्शन नंबर डी, अधिकरण कारक। अधिकरण कारक। वह घर से बाहर गया, इस वाक्य में कौन सा कारक है? आपके पास चार ऑप्शन है, इसमें से आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर डी, अपादान कारक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चारपाई पर भाई साहब बैठे हैं, इस वाक्य में चारपाई शब्द किस कारक में है? आपके पास चार ऑप्शन है, इसमें से आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर डी, अधिकरण कारक। निम्नलिखित शब्दों में सदा स्त्रीलिंग वाला शब्द कौन सा है? पक्षी, बाज, मकड़ी, गैंडा। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर ए, पक्षी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्याकरण की दृष्टि से प्रेम शब्द क्या है? भाववाचक संज्ञा, विशेषण, क्रिया, अव्यय। तो आपको बताना है व्याकरण की दृष्टि से प्रेम शब्द क्या है। आपके पास चार ऑप्शन है, तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर ए, भाववाचक संज्ञा। निम्नलिखित संज्ञा विशेषण जोड़ी में कौन सा सही नहीं है? विष, विषैला, पिता, पैतृक, आदि, आदिम, प्रांत, प्रांतिक। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर बी, प्रांत, प्रांतिक। कवि का स्त्रीलिंग है, आपके पास चार ऑप्शन है, इसमें से आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सी, कवित्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी भाषा में वचन कितने प्रकार के होते हैं? आपके पास चार ऑप्शन है, इसमें से आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर बी, हिंदी भाषा में दो प्रकार के वचन होते हैं। लिंग की दृष्टि से दही क्या है? स्त्रीलिंग, पुल्लिंग, नपुंसकलिंग, उभयलिंग। तो लिंग की दृष्टि से दही क्या है ये आपको बताना है। आपके पास चार ऑप्शन है, इसमें से आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर बी, पुल्लिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? उत्साह, चक्रव्यूह, मृत्यु, संकल्प। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सी, मृत्यु। मृत्यु शब्द स्त्रीलिंग है। बाल का स्त्रीलिंग है बालिका, वालिका, बाला, वाली। तो बाल का स्त्रीलिंग आपको बताना है, तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सी, बाला। संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने शब्द को क्या कहते हैं? आपके पास चार ऑप्शन है, जिसमें से आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर ए, सर्वनाम।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित वाक्यों में से किस वाक्य में सर्वनाम का अशुद्ध प्रयोग हुआ है? वह स्वयं यहाँ नहीं आना चाहती, आपके आग्रह पर मैं दिल्ली जा सकता हूँ, मैं तेरे को एक घड़ी दूंगा, मुझे इस बैठक की सूचना नहीं थी। तो इसमें आपका, आपको अशुद्ध वाक्य ढूंढना है, इसमें सर्वनाम का अशुद्ध प्रयोग हुआ है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सी, मैं तेरे को एक घड़ी दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुझे किस प्रकार का सर्व, मुझे किस प्रकार का सर्वनाम है? उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष, अन्य पुरुष। तो मुझे है उत्तम पुरुष, यानी कि ऑप्शन नंबर ए इसका सही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वनाम के कितने प्रकार हैं? चार, पाँच, छः या सात। तो सर्वनाम छः प्रकार के होते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका सही है। निश्चयवाचक सर्वनाम कौन सा है? निश्चयवाचक सर्वनाम कौन सा है? आपके ऑप्शन है क्या, कुछ, कौन, यह। तो इसमें आपका उत्तर सही होता है ऑप्शन नंबर डी, यह। यह जो है निश्चयवाचक सर्वनाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें अनिश्चयवाचक सर्वनाम कौन सा है? आपके ऑप्शन है कौन, जो, कोई, वह। तो इसमें आपका उत्तर सही होता है उत्तर नंबर, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका सही है, कोई। यह घोड़ा अच्छा है, इस वाक्य में यह क्या है? संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, सार्वनामिक विशेषण। तो इसमें आपको बताना है इस वाक्य में यह क्या है। आपके पास चार ऑप्शन है, इसमें से आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर बी, सर्वनाम। संबंधवाचक सर्वनाम बताइए, कोई, कौन, जो, वह। इसमें से आपको बताना है संबंधवाचक सर्वनाम कौन सा है। तो आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि जो संबंधवाचक सर्वनाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बतलाने वाले शब्दों के क्या कहते हैं? विशेषण, विशेष, क्रिया, अव्यय। तो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बतलाने वाले शब्द कहलाते हैं विशेषण, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका सही है। विशेषण के कितने प्रकार हैं? तो विशेषण के चार प्रकार हैं। निम्नलिखित में से विशेषण चुनिए, भलाई, मिठास, थोड़ा, स्वयं। इसमें से आपको विशेषण चुनना है। तो इसमें आपका उत्तर सही होता है उत्तर नंबर सी, थोड़ा, यानी कि ऑप्शन सी आपका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों में कौन सा शब्द विशेषण है? सच्चा, शीतलता, नम्रता, मिठास। तो इसमें आपको विशेषण शब्द बताना है। आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर ए, सच्चा। निम्नलिखित वाक्य में रंगीन शब्द विशेषण है, उसका भेद छांटिए। रंगीन मतलब जो हाईलाइटेड वर्ड है उसको, उसका आपका शब्द विशेषण छांटना है। तो आपके पास चार ऑप्शन हैं, गुणवाचक विशेषण, अनिश्चित परिणामवाचक, परिमाणवाचक विशेषण, सार्वनामिक विशेषण, अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर डी, अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, आलस्य शब्द का विशेषण क्या है? आलस, अलस, आलसी, आलसीपन। तो आपके पास चार ऑप्शन है, इसमें से आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सी, आलसी। इनमें से गुणवाचक विशेषण कौन सा है? चौगुना, नया, तीन, कुछ। इसमें से आपको बताना है गुणवाचक विशेषण कौन सा है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर बी, नया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा शब्द विशेषण है? मात्र, खर्च, निपट, चुपचाप। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सी, निपट जो है वो विशेषण है। मानव शब्द से विशेषण बनेगा। आपके ऑप्शन है मनुष्य, मानवीकरण, मानवता, मानवीय। तो मानव शब्द से कौन सा विशेषण बनेगा ये आपको बताना है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर डी, मानवीय। उत्कर्ष का विशेषण क्या होगा? अपकर्ष, अवकर्ष, उत्कर्ष, उत्कीर्ण। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सी, उत्कृष्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदर शब्द से विशेषण बनेगा। आदरकारी, आदरपूर्वक, आदरणीय, इनमें से कोई नहीं। तो आदर शब्द से विशेषण बनेगा आदरणीय, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका सही है। संस्कृत का विशेषण है संस्कृत, सांस्कृतिक, सांस्कृतिक, सांस्कृतिक। इसमें से आपको सही ऑप्शन बताना है। तो इसमें आपका उत्तर सही होता है ऑप्शन नंबर डी, सांस्कृतिक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पशु शब्द का विशेषण क्या है? पाशविक, पशुत्व, पशुपति, पशुता। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर ए, पाशविक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द विशेषण है? सौंदर्य, बेकारी, वृक्ष, फुफेरा। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर डी, फुफेरा। ऑप्शन नंबर डी आपका सही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रिय विशेषण के साथ प्रयुक्त होने वाली संज्ञा नहीं है। विषय, कवि, मित्र, बैरी। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर डी, बैरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वाक्य में अच्छा शब्द का प्रयोग विशेषण के रूप में हुआ है? आपका ऑप्शन है, तुमने अच्छा किया जो आ गए, यह स्थान बहुत अच्छा है, अच्छा तुम घर जाओ, अच्छा है वह अभी आ जाए। तो इसमें आपको सही ऑप्शन चुनना है। तो ऑप्शन इसमें आपका सही होता है ऑप्शन नंबर बी, यह स्थान बहुत अच्छा है। रचना की दृष्टि से क्रिया के कितने भेद हैं? आपके चार ऑप्शन है, इसमें से आपका ऑप्शन से होता है ऑप्शन नंबर ए दो। क्रिया का मूल रूप कहलाता है धातु, कारक, क्रिया विशेषण, इनमें से कोई नहीं। तो क्रिया का मूल रूप धातु कहलाता है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित क्रियाओं में से कौन सी क्रिया अनुकरणात्मक नहीं है? फड़फड़ाना, मिमियाना, झुठलाना, हिनहिनाना। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सी, झुठलाना। निम्नलिखित वाक्यों में से कौन सा ऐसा वाक्य है जिसकी क्रिया कर्ता के लिंग के अनुसार ठीक नहीं है? राम आता है, घोड़ा दौड़ता है, हाथी सोती है, लड़की जाती है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सी, हाथी सोती है, ये सही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काम का नाम बताने वाले शब्द को क्या कहते हैं? तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सी, क्रिया। मैं खाना खा चुका हूँ, इस वाक्य में भूतकालिक भेद इंगित कीजिए। सामान्य भूत, पूर्णभूत, आसन्न भूत, संदिग्ध भूत। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर बी, पूर्णभूत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वाक्य में क्रिया वर्तमान काल में है? उसने फल खा लिए थे, मैं तुम्हारा पत्र पढ़ रहा हूँ, अचानक बिजली कौंध उठी, कल वे आने वाले थे। तो इसमें आपको सही उत्तर चुनना है। इसमें से आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर बी, मैं तुम्हारा पत्र पढ़ रहा हूँ, ऑप्शन नंबर बी इसका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिड़िया आकाश में उड़ रही है, इस वाक्य में उड़ रही क्रिया किस प्रकार की है? अकर्मक, सकर्मक, समापिका, असमापिका। तो ये क्रिया है अकर्मक क्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वाक्य में क्रिया सामान्य भूतकाल में है? उसने पुस्तक पढ़ी, उसने पुस्तक पढ़ी है, उसने पुस्तक पढ़ी थी, उसने पुस्तक पढ़ी होगी। तो इसमें से आपको सही उत्तर बताना है। इसमें से आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर ए, उसने पुस्तक पढ़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है? गेहूं पिस रहा है, मैं बालक को जगवाता हूँ, मदन गोपाल को हंसा रहा है, रामपत्र लिखता है। तो इसमें से आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर ए, गेहूं पिस रहा है, ये अकर्मक क्रिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्य सामान्य वर्तमान काल का उदाहरण है। सीता बाजार जाती होगी, रमेश ने समाचार पत्र पढ़ा, वर्षा हो रही थी, वह कलकत्ता जाता है। इसमें से आपको सही उत्तर बताना है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर डी, वह कलकत्ता जाता है। निम्नलिखित में से किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है? श्याम भात खाता है, ज्योति रोती है, मैंने उसे पुस्तक दी, उसकी कमीज है। तो इसमें आपका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, ज्योति रोती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में विकारी शब्द कौन से हैं? आपके ऑप्शन है संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज, क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, विस्मयादि बोधक, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया।
विकारी शब्द हैं। अविकारी शब्द होता है, यानी कि अविकारी शब्द क्या होता है? संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण या अव्यय। तो अविकारी शब्द होता है अव्यय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द क्रिया विशेषण है? सूर्योदय, नीला, विगत, धीरे धीरे। आपके पास चार ऑप्शन है, इसमें से आपको सही आंसर बताना है। तो इसमें आपका उत्तर सही होता है ऑप्शन नंबर डी, धीरे धीरे। अव्यय के कितने भेद होते हैं? तो अव्यय के चार भेद होते हैं। किस एक वाक्य में क्रिया विशेषण प्रयुक्त हुआ है? वह धीरे से बोलता है, वह काला कुत्ता है, रमेश तेज धावक है, सत्यवाणी सुंदर होती है। तो इसमें से आपको क्रिया विशेषण किसमें प्रयुक्त हुआ है ये आपको बताना है। तो आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर ए, वह धीरे बोलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बृहत विशेषण का शुद्ध उत्तमावस्था है। आपके ऑप्शन है बृहत्तर, बृहत्तम, बृहत्तम, बृहत्तर। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सी, बृहत्तम। घनिष्ठ की शुद्ध उत्तरावस्था है, घनिष्ठतर, घनिष्ठतम, घनिष्ठतर, घनिष्ठतम। तो इसमें आपका उत्तर सही होता है ऑप्शन नंबर सी, घनिष्ठतर। संबंध कारक का चिन्ह है में, पर, के लिए, रा, रे, री या से। तो इसमें आपको सही उत्तर चुनना है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही होता है, संबंध कारक का चिन्ह रा, रे, री होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में विकारी शब्द कौन सा है? आज, यथा, यथा, परंतु, लड़का। इसमें से आपको विकारी शब्द ढूंढना है। तो आपके पास चार ऑप्शन है, इसमें से आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि लड़का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सभा में बीसियों लोग थे, इसमें विशेषण का कौन सा भेद है? समुदायवाचक विशेषण, परिणाम, परिमाणवाचक, निश्चय संख्यावाचक, अनिश्चित संख्यावाचक। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर डी, अनिश्चित संख्यावाचक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो क्रिया अभी हो रही है उसे कहते हैं सामान्य वर्तमान, अपूर्ण वर्तमान, संदिग्ध वर्तमान, संदिग्ध भूत। तो इसमें आपको सही उत्तर बताना है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर बी, अपूर्ण वर्तमान। कौन सा शब्द क्रिया विशेषण है? तेज, पहला, बुद्धिमान, मीठा। तो इसमें आपका क्रिया विशेषण है तेज, ऑप्शन नंबर ए आपका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश को हानि जयचंदों से होती है, रेखांकित में संज्ञा है, यानी कि ये जो शब्द है जयचंदों, इसमें कौन सी संज्ञा है? तो इसमें है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि जातिवाचक संज्ञा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गरीबों को वस्त्र दो वाक्य में कारक है, यानी कि गरीबों को वस्त्र दो जो वाक्य है उसमें कौन सा कारक है? करण कारक है, अपादान कारक है, संप्रदान कारक है या कर्म कारक है? तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर डी, कर्म कारक।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुम्हें क्या चाहिए रेखांकित का सर्वनाम भेद क्या है? रेखांकित जो एक क्या है, इसमें कौन सा सर्वनाम है? तो इसमें है प्रश्नवाचक सर्वनाम, ऑप्शन नंबर बी इसका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मीरा ने आधा लीटर दूध पी लिया, रेखांकित में विशेषण क्या है? यानी कि जो शब्द है आधा लीटर, इसमें कौन सा विशेषण है? तो इसमें है परिमाणवाचक विशेषण, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका सही है। नल बूंद बूंद टपक रहा है, रेखांकित में कौन सा, रेखांकित में क्या है? यानी कि विशेषण है, क्रिया है, क्रिया विशेषण है या सर्वनाम है? बूंद बूंद है, इसमें ऑप्शन कौन सा सही है ये आपको बताना है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सी, क्रिया विशेषण, यानी कि बूंद बूंद जो शब्द है उसमें क्रिया विशेषण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुमित सो रहा है, वाक्य में क्रिया का भेद है, अकर्मक, सकर्मक, प्रेरणार्थक, द्विकर्मक। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर ए, अकर्मक। वाच्य कितने प्रकार के होते हैं? तो वाच्य तीन प्रकार के होते हैं, ऑप्शन नंबर ए आपका सही है। अव्यय के भेद होते हैं, अव्यय के कितने भेद होते हैं ये आपको बताना है। तो अव्यय के चार भेद होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिन वाक्य, निम्न वाक्य किस अवयव से पूरा होगा? आज धन कोई नहीं पूछता, यानी कि जो डॉटेड लाइन है यहाँ पे इन चार ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन फिट बैठेगा? तो इसमें आपका ऑप्शन सही होगा ऑप्शन नंबर ए के बिना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निजवाचक सर्वनाम का प्रयोग किस वाक्य में हुआ है? यह मेरी निजी पुस्तक है, आज अपनापन कहाँ है, अपनों से क्या छिपाना, आप भला तो जग भला। इसमें से आपको बताना है कि किस वाक्य में निजवाचक सर्वनाम का प्रयोग हुआ है। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर डी, आप भला तो जग भला, इसमें निजवाचक सर्वनाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिव का विशेषण क्या है? शिवेश, शंकर, शैव, शैल। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सी, शैव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह घर पहुंच गया, इस वाक्य में पहुंच गया निम्नलिखित में से किस क्रिया का उदाहरण है? आपके ऑप्शन है प्रेरणार्थक क्रिया, द्विकर्मक क्रिया, संयुक्त क्रिया, पूर्वकालिक क्रिया। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सी, संयुक्त क्रिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से अपादान कारक की विभक्ति क्या है? ने, को, से, के लिए। तो अपादान कारक की विभक्ति यानी कि जो चिन्ह होता है वो से होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शब्द जब वाक्य में प्रयुक्त होने की योग्यता प्राप्त करता है तो उसे कहा जाता है। आपके ऑप्शन है वाक्य, ध्वनि, पद, समास। तो इसमें आपका ऑप्शन है तो ऑप्शन नंबर सी, पद।
सो फ्रेंड्स, ये थे आज के most important हिंदी के क्वेश्चन जो कि आपके आगे आने वाले एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसमें आपका संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया विशेषण, क्रिया और इसके साथ ही अव्यय और कारक सभी को समाहित किया गया और ये किसी न किसी प्रीवियस ईयर परीक्षा में पूछे जरूर गए हैं। सो फ्रेंड्स, ये आपके आने वाले एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सो फ्रेंड्स, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए जिससे कि आपको वीडियो को नोटिफिकेशन मिलती रहे और आप अपनी तैयारी बेहतर ढंग से कर सकें। Thank you.